दोस्तों बात करें तो Realme का जो नया फ़ोन है ना GT Neo, जो अभी बाहर कुछ समय पहले चाइना के अंदर लॉन्च हुआ था, उसके अंदर आपको Dimensity 1200 का प्रोसेसर देखने को मिल रहा था और लग रहा है कि Dimensity 1200 की एंट्री सबसे पहले Realme लेके आ सकती है और बहुत ही जल्द, क्या पता मई के महीने में ही आपको Realme की तरफ से एक और 5G phone देखने को मिल जाए Dimensity 1200 चिपसेट के साथ। काफ़ी कमाल की बात है क्योंकि Dimensity 1000 को आने में India में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लग गया था, और लेकिन देखा जाए तो अभी Dimensity 1200 अभी अभी आया था, नई नई चिप है और लग रहा है कि Realme बहुत ही जल्दी प्लान कर सकता है इस चिप को India के अंदर लेके आ सकता है। माधव शेठ जी ने इसको खुद कंफर्म कर दिया है। अब बस देखने वाली बात होगी किस फोन के अंदर आता है। फिलहाल के समय में GT Neo के अंदर देखने को मिलता है और GT Neo अगर India में आता है और लग रहा हूँ थर्टी थाउजेंड रुपीज़ या उससे कम अगर इसकी कीमत अगर होती है GT Neo की, तो वो काफ़ी किलर डील्स यहाँ पे साबित हो सकता है। जी हाँ, आप लोगों ने बिल्कुल सही सुना। तो देखते हैं आने वाले टाइम में क्या रहता है। ये mediatek dimensity के साथ काफ़ी इंटरेस्टिंग जो फ़ोन है वो बहुत ही जल्दी देखने को मिलेगा। लेकिन इसके साथ ही काफ़ी कमाल की एक न्यूज़ निकल कर आई, वो है रिलायंस Jio से रिलेटेड। हम Jio के फ़ोन का इंतजार कर रहे हैं, Jio के Smartphone का इंतजार कर रहे हैं और हो सकता है जो Jio है वो बहुत ही जल्दी अपना एक Smartphone निकाल दे। मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ, Jio ने अभी रिसेंटली पार्टनरशिप करी है itel company के साथ, जो कि अफोर्डेबल Smartphone बनाएगी। अब मैं आपको एक बात बताता हूँ, Jio की तरफ से 5G phone आएगा, लेकिन ये 5G phone ही होगा। हम यहाँ पे एक सुपर अफोर्डेबल 4G phone के बारे में ही बात कर रहे हैं, जो कि बहुत ही कम प्राइस का होगा। ये Jio phone 3 भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, या Jio का स्पेशल Smartphone हो सकता है। तकरीबन तीन चार हज़ार रुपये की कीमत हो सकती है। जी हाँ, itel जो कंपनी है वो फीचर फ़ोन बनाती है India के अंदर। काफ़ी सारे India में जो फीचर फ़ोन होते हैं उसका है। और इवन बात करें itel, टेक्नो और ये जो आपकी देखने को मिलती है ना इन्फिनिक्स, ये तीनों ही जो कंपनीज है ना, ये ट्रांजिशन होल्डिंग एक कंपनी है उसके अंडर आती है। जैसे अपना बीबी के ग्रुप है ना, वैसे ही ट्रांजिशन होल्डिंग आती है। अब देखने वाली बात है जो itel company के साथ ये जो मिलकर जो पार्टनरशिप कर रहे हैं, अब इसका इम्पैक्ट क्या पड़ता है और यहाँ पे आपको किस टाइप का एक Smartphone देखने को मिलता है। उम्मीद है कि मई 2021 में शायद रिलीज हो जाए, ऐसे रूमर्स और इन्फो निकल के आई है। तो देखते हैं आने वाले टाइम में क्या रहता है। और इसके साथ ही बात करें तो ऐसा लग रहा है कि जो मीडियाटेक है ना वो एक फ्लैगशिप प्रोसेसर बना रही है। बिल्कुल आपने सही सुना, मीडियाटेक की तरफ से आपको बहुत ही जल्दी काफ़ी कमाल का एक फ्लैगशिप बेस्ड प्रोसेसर देखने को मिल सकता है। अब इस प्रोसेसर का जो नाम है वो अभी कुछ कंफर्म नहीं है, लेकिन ये जो प्रोसेसर है 2022 में देखने को मिलेगा। फोर एन एम की टेक्नोलॉजी इसके अंदर आपको देखने को मिलेगी। और क्या आप लोगों को मालूम है इस प्रोसेसर के लिए अक-, अकेले मतलब अलग से ही इन्होंने ऑर्डर देना प्लेस भी कर दिया है। अगर हम बात करें ओप्पो, वीवो, शाओमी, यहाँ तक कि Samsung जैसी कंपनी ने भी मीडियाटेक के जो अपकमिंग एक फ्लैगशिप लेवल का जो प्रोसेसर है ना, इसके लिए ऑर्डर दे दिया कि जल्दी से जल्दी तैयार हो और 2022 के स्टार्टिंग में इस प्रोसेसर से रिलेटेड जो फोन है वो ऑलरेडी निकलना चालू हो जाए। काफ़ी अच्छी चीज़ है। जहाँ भी आपको फाइव एन एम के चिपसेट देखने को मिल रहे हैं तो लग रहा है कि 2022 में जो मीडियाटेक है वो फ्लैगशिप वाली स्टेज में कूदने की तैयारी कर रहा है। फोर एन एम वाला जो चिपसेट बनाया वो अब देखते हैं कि उसके अंदर और क्या इंटरेस्टिंग चीज़ें देखने को मिलती है। और क्या आपको स्नैपड्रैगन 888 और जो स्नैपड्रैगन की जो टॉप पे जो परफॉर्मेंस मिल रही है कि उसके लेवल तक आ पाता है कि नहीं आ पाता, यार ये भी देखने वाली बात होगी।
और इसी के साथ ही बात करें, आज India में लॉन्च हो चुका है Moto G60 और Moto G40 Fusion smartphone. दोनों ही फ़ोन काफ़ी अच्छे हैं, दोनों फ़ोन के अंदर काफ़ी अच्छी वैल्यू फॉर मनी मिल रही है और दोनों फ़ोन की मतलब G60 की तो मैंने वीडियो आपको दे ही दिया, वहाँ पे अगर आप देखेंगे तो G60 और G40 Fusion दोनों में जो बेसिक डिफरेंस है वो है 108 मेगापिक्सल कैमरा का, और इसके अंदर आपको जो सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है G40 Fusion वो है 16 मेगापिक्सल का। अब बात की जाए यहाँ पे दोनों फ़ोन बिल्कुल आइडेंटिकल है, seven thirty two G processor के साथ आता है, स्टॉक android के साथ आता है और सत्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये कीमत रखी है G60 की। और अब यहाँ पे आपको फोर्टीन थाउजेंड और सिक्सटीन थाउजेंड रुपीज़ कीमत देखने को मिलती है G40 Fusion की। काफ़ी सारे बैंक ऑफर वगैरह उसके साथ ये काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में आपको देखने को मिलता है। एक बात यहाँ पे इंक्लूड कर देना चाहूँगा, दोनों ही फ़ोन के अंदर मैग्नेटोमीटर नहीं है और फ़ोन थोड़े से ज़्यादा बल्कि और भारी लगते हैं, लेकिन जो अमेजिंग जो चिपसेट मिल रहा है वो काफ़ी अच्छा है, सेवन थर्टी टू जी का। डिस्प्ले 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट देखने को मिल रहा है, 60 हर्ट्ज़ का भी एमोलेड इसके अंदर नहीं दे रहे हैं ये लोग, लेकिन कैमरा अच्छा देखने को मिल गया, प्रोसेसर सही देखने को मिल गया, बैटरी बड़ी देखने को मिल गई, 20 वाट की चार्जिंग देखने को मिल गई, और अगर ये फ़ोन ईजिली अवेलेबल हो पाता है तो ये काफ़ी एक अच्छी डील यहाँ पे साबित हो सकता है। तो हाँ, ये पूरी कहानी खत्म होती है Moto G60 G40 की। अमेजिंग फ़ोन है, कुछ माइनर कॉन्स है इसके अंदर, लेकिन ओवरऑल जो फ़ोन है ना वो काफ़ी अच्छा वैल्यू फॉर मनी Smartphone है। बस मैग्नेटोमीटर्स के अंदर आ जाता तो वो काफ़ी सही चीज़ रहती। इसी के साथ ही बात करें तो आज है Apple Event, यानी कि एप्पल का स्प्रिंग लोडेड इवेंट होने वाला है और काफ़ी सारे जो स्प्रिंग के अंदर मतलब प्रोडक्ट्स होते हैं ना वो निकालने वाले, मतलब कि 2021 का पहला इवेंट है। और जो सबसे ज़्यादा र्यूमर्ड चीज़ है वो है iPad Pro with mini LED display. Yes, iPad Pro आ सकता है मिनी एलईडी के साथ, क्या पता 5G का इंटीग्रेशन भी इस बार आईपैड प्रो के अंदर देखने को मिल जाए। और भी काफ़ी सारी चीज़ें र्यूमर्ड है, जैसे एयरटैग्स के बारे में हमने सुना है और कुछ लोग कह रहे हैं आईमैक, इसके बारे में ढंग से कोई कंफर्मेशन नहीं है, लेकिन आपको इतना बता सकता हूँ आज Apple Event में आपको काफ़ी मज़ा आने वाला है, काफ़ी इंटरेस्टिंग कंसेप्ट्स और काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें आपको देखने को मिल सकती है, काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार चीज़ होने वाली है। और इसी के साथ ही बात करें तो जो एसर है ना उसने आज India में अपना एक हीलियोस 300 नाम का एक नया लैपटॉप रिलीज कर दिया। वैसे एसर प्रीडेटर हीलियोस 300 पूरी सीरीज है, उसका एक नया वर्जन आया 2021 का, जिसकी खास बात है कि उसमें एनवीडिया का RTX 3070 GPU लगा है। ये काफ़ी सही चीज़ हो जाती है। इसके साथ ही बात की जाए तो जो डिस्प्ले यूज़ किया ना वो है 240 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट वाला डिस्प्ले, आप लोगों ने सही सुनना। इसके साथ ही बात की जाए तो उसमें अप टू thirty two G B RAM देखने को मिलेगी और टेन जनरेशन का कोर आई सेवन प्रोसेसर देखने को मिलेगा और तकरीबन 1 लाख रुपए के ऊपर इसकी कीमत हो जाती है, टू बी प्रिसाइज एक लाख बीस हज़ार रुपये। कीमत थोड़ी सी ज़्यादा लगी, लेकिन हाँ गेमिंग करनी है किसी को तो एक काफ़ी ताकतवर लैपटॉप आपको देखने को मिल सकता है। तो हाँ, ये सारी कहानी खत्म होती है आज की। तो दोस्तों आज के शो में बस इतना ही, लेकिन जाते जाते आप लोग अगर हम कुछ कमेंट्स वगैरह पढ़े तो काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें यहाँ पे, जैसे सोम विश्वास भाई पूछ रहे हैं कि सत्ताईस हज़ार रुपये में सजेस्ट कीजिए बेस्ट लैपटॉप।
देखो सोहम भाई देखो सत्ताईस हज़ार रुपये की रेंज में आपको लेनोवो का एक लैपटॉप मिल जाएगा, प्लस एक असूस का भी एक लैपटॉप आता है, तो वो मिल सकते हैं twenty seven twenty eight thousand rupees में। किसी में पेंटियम वाला एक प्रोसेसर आता है और एक में ए एम डी का एक प्रोसेसर आता है जो थोड़ा पुराना प्रोसेसर है, तो हाँ उसके साथ मिल जाते हैं। बहुत ही बेसिक लैपटॉप मिलेंगे, हार्ड ड्राइव वगैरह मिलेगी और फोर जी बी रैम मिलेगी। आप इसको अमेजोन और Flipkart पे देख सकते हैं, वहाँ पे आपको मिल सकता है। इसके साथ ही पूछ रहे हैं कि शिवाय भाई की प्रो सेल्फी में ओ I S वाला फ़ोन कौन सा है। कुछ साल पहले एच टी सी ने लॉन्च किया था और अभी सेल्फी के अंदर ओ I S दोबारा से वीवो लेके आने वाली, वीवो के V twenty one five G जो Smartphone होगा ना अभी आने वाला है, शायद अगले हफ्ते आ जाए, उसके अंदर आपको सेल्फी के अंदर ओ I S देखने को मिलेगा। इसके साथ ही साकिर चौधरी भाई का सवाल है कि भाई सोनी का नया फ़ोन लॉन्च हुआ है, इसके बारे में बात करो। एग्जैक्टली सोनी का फ़ोन है, काफ़ी अच्छा फ़ोन है, लेकिन बात यह है कि वो सोनी का जो फ़ोन है वो बहुत ही स्पेसिफिक है, यानी कि नॉर्मल कंज्यूमर के लिए वो थोड़ा उन्होंने प्रोफेशनल फोटोग्राफर, गेमर, इन सबको ध्यान में रख के बनाया है और वो जो फ़ोन है वो India में नहीं आने वाला है। सोनी का India में जो Smartphone डिवीज़न है वो उन्होंने कंप्लीटली क्लोज कर दिया, वो भी यूरोपियन मार्केट के अंदर जिंदा और जापान के अंदर जिंदा है। अभी अगर वहाँ पर उनका कोई प्रोडक्ट हिट होता है, कोई भी प्रोडक्ट बिल्कुल ग्राउंड ब्रेकिंग होता है, उन्हें कोई सक्सेस देखने को मिलता है, तो शायद वो India में रिवाइव कर सकते हैं। लेकिन अभी तक कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं है कि फ़ोन India में आएगा। India में इसका जो Smartphone डिवीज़न है सोनी का बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। तो ये होते हैं आपके सवाल। तो आज के शो में बस इतना। अगर वीडियो अगर आप लोग को पसंद है तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you आपको वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.